दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको आपकी Gas subsidy से जुड़ी हुई बहुत ही खास जानकारी देने वाला हूं कि आपको Gas subsidy मिलती है या नहीं, ये आप किस तरह से देखें। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हम जो सिलेंडर लेते हैं, गैस कनेक्शन लेने के बाद जो हम सिलेंडर लेते हैं और जो पेमेंट करते हैं, तो उसका कुछ हिस्सा हमें गवर्नमेंट सब्सिडी के रूप में हमारे अकाउंट में वापस डाल देती है। लेकिन हमें ये पता नहीं चलता कि हमें Gas subsidy मिल रही है या नहीं मिल रही। तो उसको हम किस तरह से देखें, यहीं पर हम बात करेंगे इस video में। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस video को आप एंड तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, बहुत से लोग Gas subsidy को छोड़ भी देते हैं, लेकिन ये हमारे हक का पैसा है। अगर हमें ये सब्सिडी गवर्नमेंट मिल रही है और अगर हम इस हालत में नहीं हैं कि हम सब्सिडी छोड़ें, तो हमें अपनी सब्सिडी का ध्यान रखना चाहिए कि वो हमें मिल रही है या नहीं। अगर नहीं मिल रही तो हमें जल्द से जल्द इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए ताकि हमें जो हमारा हक का पैसा है वो हमें मिले। तो चलिए बात करते हैं कि किस तरह से आप अपने Gas subsidy का पैसा आपको मिल रहा है या नहीं वो देख सकते हैं। तो देखिए, जैसे कि आपको करना है कि अपने फ़ोन के गूगल ब्राउज़र के ऊपर चले जाना है। आपको कोई टेंशन नहीं लेनी, बहुत सिंपल तरीके से एक दो मिनट के अंदर ही आप ये पता कर सकते हैं। तो गूगल ब्राउज़र के ऊपर जाने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है माई LPG, ठीक है, माई LPG आप लिखिए। माई LPG लिखने के बाद आपको पहला ऑप्शन जो दिखेगा my L P G dot in, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरह का एक पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर स्क्रीन पर आपको ये तीन सिलेंडर बने हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। तो तीन सिलेंडर मतलब ये तीन कंपनीज के सिलेंडर हैं, जैसे कि भारत गैस, HP गैस और इंडेन गैस। अब यहाँ पर क्या है, आपकी जो भी कंपनी है यानी कि जो भी सिलेंडर आपके यहाँ आता है आपको उसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारे यहाँ इंडेन का एक सिलेंडर आता है, इसलिए मैं इंडेन के ऊपर ये टच कर देता हूँ। आपके यहाँ जिस भी कंपनी का सिलेंडर आता है आप उसके ऊपर टच कीजिएगा। अब देखिए उसके बाद ये इस तरह का एक पेज खुल जाएगा और सभी पर थोड़ा-थोड़ा अलग तरह से पेज हो सकता है, लेकिन ऑप्शंस लगभग इसी तरह के होते हैं। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा गिव your feedback online, ठीक है, गिव your feedback online, आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। ये ऑप्शन आपको एक ऊपर भी मिल जाता है फीडबैक का, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पर भी मिल जाता है गिव फीडबैक का, तो आप यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं गिव your feedback online पर। तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं, दोनों के काम सेम ही होते हैं। अब यहाँ पर देखिए इस तरह का एक पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें करना क्या है, कौन सी सर्विस के लिए हम ढूंढ रहे हैं, तो हम यहाँ पर LPG के बारे में पता करना चाहते हैं, तो यहाँ LPG के ऊपर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम LPG के ऊपर क्लिक कर देते हैं। मैं थोड़ा इसको जूम करने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन हो नहीं रहा, तो LPG के ऊपर हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर इस तरह का एक पेज खुल जाएगा जहाँ पर हमें कुछ कंप्लेंट्स के बारे में बोला जाएगा कि आप किस बारे में कंप्लेंट करना चाहते हैं या सजेशंस देना चाहते हैं, क्योंकि हम फीडबैक के ऊपर हमने क्लिक किया था। अब यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर आप कुछ भी लिख दीजिए, जैसे कि हम यहाँ पर लिख देते हैं सब्सिडी, जैसे कि हम सब्सिडी के बारे में जानकारी चलते हैं चाहते हैं तो सब्सिडी डिटेल्स मैंने यहाँ पर लिख दिया और उसके बाद ये प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है, जो ये आपको ये बॉक्स दिख रहा है, तो यहाँ पर हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह का एक और यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएंगे, बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर आपको दिखेंगे। अब यहाँ पर आपको ये जो दिख रहा है सब्सिडी रिलेटेड, तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन इस पर क्लिक करना है, सब्सिडी रिलेटेड पहल, ठीक है। तो इस पर आपको टच कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन के ऊपर टच करेंगे तो देखिए नीचे जाने के बाद आपसे कुछ तीन ये ऑप्शन पूछे जाते हैं। तो आपको सबसे पहले नंबर का जो ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करना है सब्सिडी not received के ऊपर। चाहे आपको मिल रही है चाहे नहीं, आपको सिर्फ यहाँ पर क्लिक करना है सब्सिडी not received. सब हमें तो सिर्फ देखना है, पता करना है, ठीक है। अब उसके बाद देखिए इस तरह का पेज आ जाएगा। तो आपसे दो चीज़ें यहाँ पर पूछी जाएगी। एक तो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर अगर आपका है तो आपको यहाँ डालना है, अगर नहीं तो आपको LPG आईडी नंबर यहाँ पर लिखना है। LPG आईडी नंबर आपकी जो गैस की पासबुक होती है उसके ऊपर लिखा होता है। तो मैं यहाँ पर अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। उसके बाद नीचे आपको क्या करना है, जो कैप्चा का जो कोड है तो यहाँ पर आपको लिखना है I am not robot के ऊपर यहाँ पर आपको टच कर देना है और उसके बाद यहाँ हम नीचे सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। ये देखिए अब मैं सबमिट के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। अब सबमिट के बटन पर क्लिक करने के बाद देखिए ये लॉगिन हो गया है अंदर। अब यहाँ पर देखिए ऊपर यहाँ पर कुछ डिटेल्स बता दी गई है, तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी, किस नाम से सिलेंडर है, कौन सा नंबर रजिस्टर्ड है, कौन सी ईमेल आईडी आपकी रजिस्टर्ड है, नहीं है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अ, कम, अ, आपका जो एड्रेस है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर, आपके डिस्ट्रीब्यूटर गैस एजेंसी का नाम आपको सब मिल जाएगा यहाँ पर। और देखिए अगर आपको यहाँ पर पूरा क्लियर ना दिख रहा हो तो आप ये ऊपर तीन लाइनों के ऊपर क्लिक कीजिएगा, तीन डॉट के ऊपर, और उसके बाद यहाँ पर डेस्कटॉप साइट के ऊपर ये बॉक्स के ऊपर क्लिक कर देना। तो यहाँ से क्या होगा, आपको थोड़ा बड़े, अ, उसमें चार्ट के अंदर आपको सारी डिटेल दिख जाएगी। इसको आप जूम कर सकते हैं। देखिए तो यहाँ जूम करने के बाद आपको सारी चीज़ दिखेगी कि कब आपका सिलेंडर आया था, ऑर्डर नंबर वगैरह, ऑर्डर नंबर, ऑर्डर डेट, ठीक है, cylinder quantity, delivery date, subsidy amount. तो देखिए यहाँ पर आपको मेरा सब्सिडी अमाउंट यहाँ पर ज़ीरो दिख रहा होगा, कुछ भी नहीं दिख रहा। तो मुझे सब्सिडी नहीं मिल रही इसलिए यहाँ पर ज़ीरो लिख रहा है, क्योंकि मैंने यहाँ पर सब्सिडी जो है वो गिव अप कर दी थी पहले, तो यहाँ पर मुझे सब्सिडी अभी नहीं आ रही है, लेकिन इसे मैं जल्द ही चालू करवा लूँगा। अब देखिए आगे ये पूरा आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो यहीं पर आप देख सकते हैं कि आपको सब्सिडी मिल रही है या नहीं मिल रही। बहुत ही सिंपल से तरीके से जैसे मैंने आपको बताया इसी तरीके से आप चेक कर सकते हैं। जैसे कि हमने आपको यहाँ इंडियन गैस सिलेंडर का बताया था, उसी तरह से आप दूसरे गैस कनेक्शन जो कंपनी थी एचपी या, अ, दूसरी जो कंपनी है उसके ऊपर भी टच करके आप पता कर सकते हैं और इसी तरह के ऑप्शंस उसमें भी आएंगे, तो आपको ईजिली सारी चीज़ें पता चल जाएगी। और जो हमारा मोटिव है कि हमें Gas subsidy के पैसे मिल रहे हैं या नहीं, वो आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।